नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने सक्सेस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज नंबर है, पार्ट नंबर है एट। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BA Hindi model paper session 2020-21, यानी कि आने वाले 2021 में जो हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं और सारे क्वेश्चन के आंसर और क्वेश्चन सहित हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, ठीक है। बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आप सभी को मालूम है कि कोविड की वजह से बहुत सारे चेंजेस आए हैं। इस वर्ष हो सकता है 2021 में जो एग्जाम होंगे उसमें बहुत सारे चेंजेस होंगे, एग्जाम का मॉडल चेंज हो सकता है। फर्स्ट ईयर में आप सभी को मालूम है कि पिछले तीन चार सालों से लगातार ऑब्जेक्टिव ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस बार में भी हो सकता है कि कोविड की वजह से अगर ऑफलाइन एग्जाम हुए तो ज़्यादातर आप सभी के जो क्वेश्चन है वो ऑब्जेक्टिव बेस पे होंगे, ठीक है। लेकिन फर्स्ट ईयर में तो कन्फर्म है कि सारे सब ऑब्जेक्टिव रहेंगे, लेकिन सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में भी ज़्यादातर क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव आएंगे। कुछ क्वेश्चन हो सकता है सब्जेक्टिव यानी कि रिटर्न वाले आए हैं, ठीक है। तो तीनों ईयर के छात्रों के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले वो जायसी से रिलेटेड होने वाली है। आप सभी को मालूम है कि कबीर, रहीम, जायसी से रिलेटेड क्वेश्चन आते ही हैं एग्जाम से, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन हैं जायसी जी से रिलेटेड, अगर आप अच्छे से समझ के जाते हैं तो आपको एग्जाम में पूरी हेल्प मिलेगी, क्योंकि जायसी से रिलेटेड चार पाँच छः सात आठ क्वेश्चन ऐसे ही समथिंग पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन जो पिछले कई सालों में रिपीट हुए हैं वो यही वीडियो में आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि जायसी के गुरु कौन थे? ऑप्शन मिल जाएगा कबीर, खुसरो, मुआउद्दीन, सॉरी मुहिउद्दीन और डी नंबर उस्मान। तो जिन स्टूडेंट को राइट आंसर इसका मालूम बेशक कमेंट करके बता सकते हैं। तो ठीक है, हम हम स्टार्ट करते हैं, आप सभी को राइट आंसर बताना स्टार्ट करते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मुहिउद्दीन, ठीक है, सी नंबर। जायसी के गुरु का नाम था मुहिउद्दीन। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि जायसी कहाँ के रहने वाले थे? ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएंगे जमशेदपुर, जहांगीरपुर, सी नंबर जायस, डी नंबर में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आ, क्या हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा जायस, ठीक है। जो जायसी जी थे वो जायस के रहने वाले थे, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जायसी भक्ति काल के किस शाखा के प्रमुख कवि थे? क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, एग्जाम में कई बार पूछा गया, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। फिलहाल बहुत सारे छात्रों को मालूम होगा, जिन छात्रों को मालूम है वो कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। जायसी जी प्रेमाश्रयी भक्तिकाल भक्तिकाल के जो प्रमुख कवि थे, ठीक है। जायसी जी प्रेमाश्रयी के प्रमुख कवि थे, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि आखिरी कलाम किसकी रचना है? नंबर एक रहीम, कबीर, खुसरो, डी नंबर जायसी। आप सभी को मालूम है कि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जायसी से रिलेटेड क्वेश्चन के बारे में, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, जायसी।
ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जायसी का प्रिय अलंकार कौन है? तो ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएंगे अनुप्रास, यमक, उत्प्रेक्षा, श्लेष। ठीक है, तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर उत्प्रेक्षा। जायसी जी का जो प्रिय अलंकार है वो है उत्प्रेक्षा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जायसी के गुरु कौन थे? नंबर एक है कबीर, खुसरो, मुआउद्दीन, उस्मान। ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ है, तो फिलहाल अगर राइट आंसर आप सभी को ऊपर मैंने बताया ही, आप सेलेक्ट कर लीजिएगा मुआउद्दीन। ठीक है, कुछ क्वेश्चन रिपीट हुए हैं उनको हम इग्नोर करते हैं, डायरेक्ट आते हैं जो क्वेश्चन रिपीट नहीं हुए हैं। ठीक है, कुछ क्वेश्चन रिपीट हो गए थे इसमें, तो क्वेश्चन आ गया है कि बारह नंबर से यहाँ से क्वेश्चन रिपीट नहीं हुए। लिखा है कि जायस का पूर्व नाम क्या था? नंबर एक है Abhay, B number Nishan, C number Pawan और डी नंबर उद्यान। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, जायस का जो पुराना नाम था वो था उद्यान। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि जायसी के किस ग्रंथ में सात चौपाई के बाद एक दोहा है? नंबर एक पद्मावत, बी नंबर अखरावट और सी नंबर है होलीनामा और डी नंबर है आखिरी कलाम। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, क्या हो जाएगा? ए नंबर पद्मावत। ठीक है, जायसी की जो पद्मावत ग्रंथ है उसमें सात चौपाई के बाद एक दोहा है, ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है। ठीक है, तो आप इस पर ध्यान दीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। लिखा है कि पद्मावत में राघव चेतन किसका प्रतीक है? नंबर एक ठग, बी नंबर शैतान और सी नंबर बहुरुपिया और डी नंबर है माया। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी नंबर, पद्मावत में राघव चेतन जो है वो शैतान का प्रतीक है, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि शेर शाह के अतिरिक्त जायसी ने किस शासक की प्रशंसा की थी? नंबर एक है Babur, B number Akbar, C number Jahangir और डी नंबर है हुमायूं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, बाबर। अगला क्वेश्चन है कि जायसी की कौन सी कृत में ईश्वर भक्ति के प्रति प्रेम निवेदन है? नंबर एक कहरानामा, मसलनामा, पद्मावत और आखिरी नंबर है अखरावट। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, मसलानामा। अगला क्वेश्चन है कि चित्ररेखा किसकी रचना है? नंबर एक हुमायूं, उस्मान, जायसी, खुसरो। तो राइट आंसर आप सभी को मालूम है कि हो जाएगा सी नंबर जायसी। अगला क्वेश्चन है कि पद्मावत में पद्मावती किसका प्रतीक है? नंबर एक है परमात्मा, बी नंबर भक्त, सी नंबर आत्मा और डी नंबर शरीर। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है, तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर जाना बहुत ही ज़रूरी है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा परमात्मा, ए नंबर, ठीक है, पद्मावत में पद्मावती जो है वो परमात्मा का प्रतीक है। अगला क्वेश्चन है कि नागमती और रत्नसेन किस कृति के पात्र हैं? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा पद्मावत, ए नंबर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जायसी किस जात के थे? नंबर एक है मुसलमान, बी नंबर ब्राह्मण, सी नंबर दर्जी और डी नंबर है दुनिया। ठीक है, तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर मुसलमान, जायसी जी मुसलमान थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि नागमती वियोग खंड किस कृत्य के अनुपम विधि है? नंबर एक अखरावत, चित्ररेखा, मसलानामा, पद्मावत। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पद्मावत। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि जायसी की किस कृत में शेरशाह का उल्लेख किया गया है? तो ऑप्शन आप लोग के सामने है। क्वेश्चन का राइट इसमें भी हो जाएगा पद्मावत। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। लिखा है कि जायसी की कुरूप कुरूपता को देखकर कौन हंसा था? नंबर एक बाबर, व्यापारी, ब्राह्मण, शेरशाह। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, शेरशाह। अगला क्वेश्चन है कि जे मुख देखा ते हंसा, सुनो तो आई आंसू, पंक्ति किसकी है? तो ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएंगे खुसरो, जायसी, उस्मान। क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम है कि जायसी हो जाएगा, यहाँ पर तो नहीं है तो है। ठीक है, ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि पद्मावत में सिंघल किसका प्रतीक है? नंबर एक आस्था, हृदय, हीरा, चांदी। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हृदय। ठीक है, हृदय का प्रतीक है पद्मावत में सिंघल जो है वो हृदय का प्रतीक है। ठीक है दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में बस इतने ही जो बीस बाईस क्वेश्चन थे, ठीक है, जायसी से रिलेटेड, जो कि एग्जाम में कई बार यानी पिछले सालों में कई बार रिपीट हुए, वही मैं आप तक प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आप ये अच्छे समझ के जाते हैं तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। जायसी से रिलेटेड और भी बहुत सारे क्वेश्चन थे, अगर आपके कमेंट आते हैं तो उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। ठीक है, आपको किसी भी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर कुछ भी क्वेश्चन है, कोई सुझाव है तो आप बेशक कमेंट करके पूछिएगा। ठीक है, और हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
और हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।